हालो फ्रेंस आप सभी का स्वागत है फ्रेंस यूपी बोर्ट के द्वारा जो आप सभी का गड़ित का माडल पेपर वारल किया गया है ठीक है इसका हम संपूर हल देख रहे हैं आपका जो 2024 में बोर्ड का एक्जाम होने वाला है उसमें आपके माडल पेपर से मायकसिमum सवा पूछा जाता है ठीक है फ्रेंस आप सभी को खंड आ के जितने भी 20 महतुपुड वविकर्पी इसके थे सभी करा चुके हैं अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप जा के पहले लिस्ट से देख सकते हैं उसको पुरा डिटेल में आप सभी को कराये हैं आज हम आप कोई वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ में चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ठीक है देखे फ्रेंस जितने भी प्रशन है सभी प्रशन आपको करा चुके हैं अभी तक आप नहीं देखे होंगे तो आप जा के प्लेलिस्ट आपको करना है जिसके सामने आपका पहला नंबर का देखे का वह्ला सवाल है यहां देखिए आपको सवाल है असपस्ट कीजिए कि तीन गुड़े पांच गुड़े साथ प्लस साथ एक भाज संख्या क्यों है देखे इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे ठीक है ध्यान दें एक पाद है अगला पदा इसमें यहां पर साथ कमा ले सकते हैं तीन पुछ रहा है यह है, यहां आप देखेंगे, तो साथ किया है, कमा नेन, इसका मतलब यह पूरी संख्या साथ से किया है विभाज है और यहां बेवी पूछ रहा है क्यील रिखेंगे कि एंसर में इस पकास लिखेंगे तिक इस पकास देखा तरह थे यहां गुढति कंपा सबस्ueba सब्सक्राइब प्लस में एक भाज संथ्पी देखेंगे क्योंकि क्यूंकि ठीक है यहाँ लिखेंगे क्यूंकि इसका साथ एक अभाज गुरंखंड है अभाज गुरंखंड है जो पूरी संख्या संख्या को साथ से विभाजित करता है इस पकाज से दिखेंगे तो आपको इस प्रश्ण नहीं तो इस पर दो नमबर आपको पूरा देगा एक नमबर भी नहीं काटेगा तुर्ण देखेंगे दो नमबर देखेंगे बढ़ जायगा जैसे सवाल आपको बताने वाले हैं इसका संपूर हल देखिएगा ठीक है देखें का का जो आपको हल करना था इसको कैसे आपको हल करना है ठीक है यहाँ पर प्रश्ण देखें कैसे हल कर रहा है और इसी तरह बोड़ की एक्जाम आपको की फ साइन ठीटा अगले कोष्ट ने काश थीटा मैने साइन ठीटा-फलाइन गजिएगा अब यहांब conflust क्या है घन दुजिएगा इसमें आपका तुप्रियोग हो रहा है काउनस ओड़ कास फार्मूला हे ख़ो यह साइन धिता यहाँ पी जो फार्मूला परियोग होगा, उसको आप साथ में लिखते रहेगा, ठीक है, देखिए आप यहाँ पी देखिए, यहाँ पी आप बगल में लिख सकते हैं कि देखिए, आप यह पार्मूला पता होगे, कि एक कोश्टन्ग ए प्लस भी हो, और अगले एक स्क्राइब एक स्क्राइब करेंगे एतना करने के बाद देखिए आपको क्या करना है एक कई स्क्वार करेंगे एक होगा माइनस साइन स्क्वार ठीटा है तो साइन स्क्वार ठीटा लिखें अपान एक कई स्क्वार एक माइनस कास क्या है तो कास स्क्वार ठीटा करेंगे अब देखें यहांब फार्मूला पर हो मैंधे चुक히 आपको पता है कि 1-sin2 ठीटा परावर क्या होता है छीटा हुता है और 1-1-2-1 थीटा लिखा रहे हैं इसका फार्मूला होता है सकानल क्या पिदा अब देखें यहांपर क्या करेंगे आप 1-2 29 X CPT अभे स्कुराइरडलिक सकते हैं तो बहुत venus तो बॉल कोरस्ट्ट हुआ इसके स्कुर्ट कर लिए ku हार अब देखिए teak जितनी भी फार्मूला पर होगा पगल में आप लिखना पढ़ता है बोर्ड के एक्जाम में तो चुक्कि लिखिएगा कास ठीटा अपान साइन ठीटा यदी लिखा है तो उसे आप डायरेट क्या लिख सकते हैं काट ठीटा लिख सकते हैं ठीक है यहाँ पर वसमा रख लिज है यहाँ पर साथ बटा कि आठ्ट यहाँ स्कूर कर लिजिए है कि साथ क्सकूर करने साथ तो सदे और चास होगा अंचास और की स्क्वार 역시 आठ्था चो सट हो जाएगा यहीं क्या हो जाएगा आपका एंशर हो जाएगा थीक है इतुकि जैसे पदार इसी तरह बोड के exam मे पूछता है ठीक है चलिए अगले नमबर के सवाल को देखते हैं देखे आप अगला नमबर का सवाल क्या है आप ध्यान दीजिए का देखिए यहां पर तीसरा नमबर के गवाला यहां पे दो गनू जिन में से परतेक का आयतन कितना 64 cm क्यों है ठीक है सगलन फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है इससे प्राप्त घनाव का प्रिष्टी च्छत्रफन ग्याद कीजिए देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे ठीक है बस आप देखते हैं यह बहुत सिंपल तरीका से आपको सिखाने वाले हैं देखिए यहां पर क्या कर वह सब्सक्रांब नितने च GAB's over बराबर बार आयतन दिस यह और ले लेजिए इस तरह इसका भीयातन चौसट्ण दिया इसमा ऊचफित है कि ठोस बनाया जाता है याशन सब्सक्राइब इस दोनों को प्रिष्टि प्रिष्टि चर्फल इसके प्राद्र जंक्नाब करें को देखिए पहले को करते हैं कि इस गहना गहन का क्या करता है आयतन निकाला देखिए अप वसमें बराबर है और दोनों का आयतन कि prosperity क्या होता है चलिक उसके गहन की जो बूजा माल के मालत है ट एप एप यूगाр ती चलिके और और यह कि यहां पिर आपका गंदका अायतन के ओर घन का आयतन गंगा लlor लाका कि आ इससे फिरुने कई वह दिष्चेंगे यहां पिर इते शो का घंमूल घंमूल लेने पर जान जटाँ निकाल दीजी है यहां पे ठीन रहेगा thick सूश्ट का समझा क्त छोते है जह संच के इस तरह कीजिए है फ्लिशेल से दूसर कटाओ कुल बार में के चार स्पाष। यह चार यह दू और यह दू से एक बार यानि कितना हुआं देखं़ों दो गुरे दू गुरे दू गुरे दू गुरे कुल भी यहाँ तो ने हैं यहाँ देखी कि दिन यह दू तो ई गुड़े ए कर सकते हैं तीन यहांपर होना का मतलब 3 से निकल जाएगा दूर न के यहां पर भूजा यानि कि यहां पर चार आया इसका चार हो गया और यहां से इसका चार हो गया अब जब इसको जोड़ेंगे इसको जोड़ेंगे इसकी भूजा इसकी भूजा दोनों एड हो जागा न यहां पर क्या हो जाएगा चार प्लस चार हो जागा यहां दोनों चौड़ाइब कि यह आपका इसको जैसे च्हारी होगा और इसका और इसके सिर्फ आपका इसका जुम्धा इतना ही रहेंका जितना इसका है देखिए यहां पर डमबाई को मतलब गजसे बड़ा है यह भी चारी होता है यह बहुता है तापसमें ब्लूर गड़े लंबाई कितना ओजाए आठ तोड़ाइचा और चीज़ अब यहां क्या करा है देखिए सवाल में कि गणाब का प्रिष्टिय चेत्र फल ग्याद करने करने के लिए करती है रहते हैं तेक के यहां पर फ्रिश्टी सिंद एक फार्मूला की उता चली है यहां पर प्रिश्टी भील प्लसी अज अल इसका मतलब लंबाई गुड़े चोड़ाइ प्लस चोड़ाइ प्लस शब्लस उचाइ गुड़ाइ यहाँ प्लस यहाँ फर मारत कर लिजी देखे दू कुष्ट में यल कमान कितना है आपका यल कमान आठ है तो आठ करेंगे बी कमान कितना है चार है तो चार कर लिजे प्लस बी कमान यहाँ पितना है चार है तो चार कर लिजे यज कमान चार है और यल कमान कितना है आपका यल कमान आठ है तो आठ कर लिजे ठीक है देखें यहां पर दू गुड़े आठ चोको 32 चार चोको 16 अब सबको आपस में जोड लिए यहां कितना होगा दू गुड़े बतिस बतिस चोशाट होगा और चोशाट में 16 जोड़ेंगे तो आपका 80 होजागा कितना होगा असी ठीक है यहां पर गुड़ा का चिन जब कोश्टे के बार कोई चिन नहीं रहाता तो गुड़ा का बना लेते हैं अब गुड़ा कर लिजी दू आटे 16 166 निकला है सेंटीमी उप्रणूर के एकजाम में पुरा डिटीयल से लगाना रहेगा तो इभी जहांकि आपको दो नंबर इस परस्ट पर मिलने वाला हैं अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं कि आप अगला नंबर के प्रष्ण को क्या है है इसको कैसे आपको हल करना है अब देख सवाल में माद निकालने के लिए का रहा है तो सवाल से लिए यहां पर निकाल को एक किसे दिखाते हैं या फे दिखाते थे तब बगल में यह लिख सकते हैं अब देखे इतना करने को बाद पर इसको लिख लेते हैं फिर इसके बाद समझाते हैं आपको क्या करना है सवाल में देखे कितना दिया है 10 से 20 दिया है और 20 से 30 दिया है ठीक है 30 से 40 40 से 50 50 से 60 ठीक है 50 से 60 हुआ और 60 से 70 पर सवाल को लिख लेते हैं ठीक है इतना हो गया 2 दिया है फिर इसके बाद 7 दिया है फिर इसके बाद 12 दिया है फिर इसके बाद 15 दिया है फिर इसके बाद 8 दिया है फिर इसके बाद 6 दिया है ठीक है इतना कर लिजिए करने के बाद देखे इसमें आपको पता होना चाहिए क्या पता होना चाहिए पहले इसका मद्यपद ठ अब देखें मध्य पद निकलता कैसे है, तो मध्य पद को x दिखाते है, x बराबर होता है, yel one plus l two बटा के 2 होता है, इसके बाद क्या करते है, अगले पद में, f गुड़े x होता है, f गुड़े x, यानि यहाँ पर जो बारा बारता है, जो मध्य पद है, उनका क्या करेंगा गुड़ा करेंगे, ठीक है, अब देखें, मध्य पद के निकलता कैसे, एक निकालेंगे, और सब बता देंगे आपको, देखें, यहाँ पर मध्य पद यह होता है, इधर कमान, yel one होता है, इधर कमान, yel two होता है, yel one देखें, 10 plus 20 बटा के 2 करेंगे, तो कितना हो जाएग और सब आपको, 1010 के बटा के हैं, कितना हो जाएगा, 15 हो जाएगा, पंदेखें, एक निकाल लेंगे, आपको क्या कम रहता है, आपको क्या में पतर है, इधर 10 का, बीस और सबुस्प कितना करेंगे, 10 का, 20 और 10 जोड़े इस पका से कर लीजीए अब दीचे के आपको करना रहेगा पूरा ठीक है देखे दियां से देखे अब साथ के गुड़ कहसे पपच्चीस में करना लिखेंगे साथ गुड़ करdefinedबूर में कीजिए हैं। 20 सोजाए एसितर आप क्या करेंगे 15 कि 15 15 लिखेंगे और 45 लिखेंगे अब इन दुनों का अपस में गुड़ा कीजिएगा तो अगा इसी तर आठ के गुड़ा किसमें करेंगे, 55 में, 55 में कर लीजिए, देखें, कितना होगा, 400, 40, 6 के गुड़ा 65 में करेंगे, कितना हो जबाद, 360, इतना करने के बाद, देखें, अगला पत क्या करते हैं, इस सवाल में, ठीक है, देखें, इस तरह, अब यहां पी क्या करते हैं कि सिग्मा Fx निकालते हैं क्या कुंभेता हैं सिग्मा efx मतलब 30 15 427 675 440 390 आपस में जोडना आए जोड़कि यहां पे понял कि यहां चेले कि पांच 15 10 हो जार क्शीर या निकालते हैं सिग्मा सिगमा एफेक्स निकलते हैं सिगमा एफ मतलब यह बारा बारताओं का योग निकालेंगे इसको देखें आप जोड़ लीजिए तेखें साथ दुनों नौ में बारा जोड़ेंगे नहीं काईस एक काईस में पंदरा जोड़ लीजिए ठीक है इस तरह करके आठ और च्छा मतल टोटल जेगा पच्छास होजगा कितना पक्चास अब दिखेंँ समांतर माद निकाला यान निकाला है समांतर माद देखेंगे मात दया बराबर होता है आँका फार्मूला क्या होता है मा एक ऊमाक्या एक सुटीज़कंड दिया है किपक्लफचाव जिज उसको आपस में कटा लिए देखिए पांचों को 20 होगा पांदुना के 10 और 5 अपका इंसर होगा ठीक है दीखिए आपको समझा रहा है तो समय लग रहा है लेकिन आपको लगाना रहे है प्राक्टिस किये रहेंगे तो बहुत कम समय में आप इन सवालों को लगा सकते हैं अब चलिए देखते अगला नंबर का सवाल आपका क्या है किस पर का सब पूछा है यहां पर atac d on the Side here दो नंबर के यह अभी है कि बिन्दू माइन चार काम अच्छा बिंदू माइनस चामा दस और तीन काम माइनस आठ को जोडने वाले रिखा खंड को किस अनुपात में विभाजित करता है देखें बहुत सिंपल सा सवाल है देखें अंगे वाल कैसे लगाएंगे आप देखें यह आपका एक रेखा है ठीक है यहाँ पर न अनुपात में यानि कि यह क्या है इसके बीच में कहीं भी होगा यहां इसका नाम देते हैं यह दिखें माना इस माना मानेंगे क्या कि रेखा खंड रेखा खंड को यमोर अनुपाते यम्टू में बाटता है ठीक है इस तरह कर लेंगे अब देखे इस सवाल को लगाएंगे कैसे अब यहाँ पे रिखा खंड का अंतवी भाजन का फार्मूला लिखेंगे देखा खंड का अंतवी भाजन अंतवी भाजन अब देखें यहाँ भी फार्मूला इसका होता है कि YX कामा Y बराबर फार्मूला होता है YM1 X2 प्लस YM2 X1 अपान YM1 प्लस YM2 ठीक है? कामा रहेगा अब देखें Y1 Y2 प्लस YM2 Y1 अपान YM1 कामा YM1 प्लस YM2 हो जाएगा तरह कोश्टक बन करेंगे इस पूरे फार्मुला कर स्वबार्प एस सवाल उको लगाते हैं अब देखें यहां पर कर लिए यहां पर क्या करना है यहां से लिखना है यहां से लिखना स्टार्ट करते हैं यहां से लिखना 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 से प्लस M2, कोश्टक बंद कर लीजी, ठीक हो गया इतना, अब देखिए ग्या करेंगे, देखिए माइनस 4 कामा 6, देखिए यहाँ गुड़ा करेंगे तो 3 M1 होगा, यहाँ गुड़ा करेंगे M2 का तो माइनस 6 M2 होजाएगा, अपां, यह M1 प्लस M2, कामा, गुड़ा करेंगे, माइनस 8 M1 होगा, और यह कितना प्लस 10 M2 होजाएगा, अपां, M1, M2, कोश्टक बंद करेंगा, अब देखिए, यहाँ पर जो दिया है, यह X का मानी है, और यह Y का मानी होजाएगा, यहाँ से तुलना करेंगे तो यहाँ पर रखिए, कि आप माइनस 4, किसके बराबर होगा, तीन M1 माइनस 6 M2, अपां, यह M1 प्लस M2, ठीक है, इसका हल करके M1 और M2 का अनुपाद गयात कर लेंगे और आपकी इच्छा करेंगे तो इससे Y का Y से तुलना करके भी निकालेंगे तो उतना ही एंस्वर आगा एंस्वर में आपका गड़ गड़ी नहीं होगा ठीक है 4 G ं देश.. Scholी अब करेंगे 4 करेंगे". ऐधर किया बचए गड़ी माइनस焦ियो साल करांगा. अब गड़ा करेंगा और उतका है माइनस 4 M1 हो जाएगा माइनस माइनस्साइठ एंस Channe कर लिजिए एंस माइनस चाहार मउनमन है इसको पच्छांदर करें गया तहो माइनस 3 M1 हो जाएगा यह, 6 M2 है इसनो exp5 कितनो मोपा 4M2 हो जाएगा डेकर जाएगा क्छे या माइनश माइनस 4 इना 7 M1 बराबर यह, 5 M2 करेंगा तो शर्न 2 refers जाँा जाँगर, यहां miles 2 है, इसको 55ρα करेंगे तो minus 7 आ जाँगा, minus कट गया, यहां पर होगा, yum1 upon yum2 बराबर कितना हो, 2 बडाके 7, अनुपात में लिखेंगे तो किस तरह लिखेंगे इसको, अनुपात में लिखना रगा तो लिखेंगे, yum1hodou episodes yum2, सब्सक्राइब उसी तरह इस सवाल को आप हल किजिएगा ठीक है चलिए अगले नंबर के सवाल को किया स्वाल ही ठीक है यहाँ पर दिखिए यक्स और वाई में एक ऐसा संबंद ग्याद किजिए जो बिंदू इतना इतना से संदूरस्त यानि संदूरस्त है ते इसको कैसे लगाएंगे अप तो यहांवाई में एक अईसा संबंद क्याद कि यहां इतना से यहां इतना सी यह और यह बिदू समान दूरी पर है यानि यह एक्स और वाई कहां पर बीच में हैं यहां पर हैं और इससे क्या रहा है कि 3 कामा 6 ठीक है और यह क्या है माइनस 3 कामा 4 समान दूरी पर है ठीक है इस तरह समान दूरी के मतलब क्या होता है कि पर दो बिंदू की बीच की दूरी की इसके बीच में क्या फार्मुला ल कि फार्मूला आपका होता है करड़ी में यक्सवन माइनस एक्ष्टू का होल स्कूर प्लस वाइवन माइनस वाइटू का होल स्कूर इसी पर लगेगा अब इस सवाल में जो कहा है सम दूरस है मतलब समान दूरी पर है इसका मतलब हुआ कि a p की बीच की दूरी दूरी बराबर होगा पी बीच की दूरी ठीक हो गया इतना अब यहां क्या करें बस मान रख लें इसको मान लते हैं यक्सवन इसको मान लते हैं वाइवन इसको मानते हैं यक्सटू इसको मानते हैं यक्सटू इसको मानते हैं वाइटू इसको मानते हैं यक्सट्री इसको मान क्रम से रखते चले जाएंगे यह मानने कुपर जैसे आप की च्छाकर वह ऐसे मान सकते हैं अब देखिए इस तवाल पैसे लगाएंगे दो बिंदू की दूरी यह फार्मूला है यहां पर करोड़ी में क्या होगा देखिए यक्स1-3-2 यानिक इसमें से इसको गटाएंगे 3-1 यानिक होल क्लार प्लस 6-1 अनडर रूत में देखिए इसमें म इसको कटा है तरुम्छ इसको कटाहूंच यहां पर होगा यक्स माइनस देखिए यहां पर पैस्या मानेस होता है यह यहां पर तीन यहांपर य1-4 यहां पर फार्लार कढ़ Sai टीनル यहां पढ़े हटाने का प्रियास करेंगे जब करई कारी करेंगे लिखेंगे दोनों पच्छों का वर्ग करने पर ठीक है लिख लिए जब लिख लिए देखें यहाँ पी क्या करेंगे लिख लिए कि यिद्धि kg का होल्कतुंट यक्स रखोने दिश्द प्लस चैनल माच्छटव यका होल्का है यहाँ च्छाल प्लस से यहाँ पेम इसे दूटे से लिच टेक बराभर करोणा धेकि वर करने पर डिश्ट्द capital X plus 3 whole square plus capital Y minus 4 whole square ठीक है यहाँ पी square कर लिजिए हो गया अब चलिए देखते हैं दिखिन जब जही सहीं आप वर्क करते हैं ते करोई हट जाता है यहाँ पर हो जगा 3 minus capital X whole square करेंगे plus 6 minus capital Y whole square capital X plus 3 whole square plus Y minus capital capital 4 whole square अब देखिए whole square formula पर विस्तार कर लेंगे ठीक है whole square formula आप सभी को पता होगा A का square चलिए यहाँ पर देखिए A का square मतलब देखिए A के जगह पर B के जगह पर A के square करेंगे मतलब 3 का square करेंगे तितली के 9 होगा plus X की square करेंगे 2 A B 2 A 6 X हो जाएगा ठीक है यह formula के विस्तार कर लेंगे प्लस इसी तरह A माइनस B का whole square है A के square मतलब 6 के square करेंगे 36 होगा plus B का y के square करेंगे y square हो जाएगा minus 2 6 का 12 y हो जाएगा ठीक है इस रूप में विस्तार कर लेंगे इसी तरह A plus B का whole square हो फार्मूला पर विस्तार करेंगे A के जगा प्लस X के square करेंगे x plus B के square मत तीन के square करेंगे तो इतली के 9 plus 2 A भी तो देखे 3 दूना के 6 X हो जाएगा plus इसका विस्तार कीजिए 3 दूना के 6 देखे देखे यहाँ y के square करेंगे y square हो जाएगा 4 की square 4 चोको solo हो जाएगा मानि 2 चोको 8 y हो जाएगा अब देखे यहाँ पर ध्यान दीजिएगा अब क्या करेंगे सभी x और y वाले पतव के एकसाइट कर लीजिए जो अंक होगा उसको एकसाइट कर लीजिए अब अंक में कौन-कौन सा है अक्षर पहले सभी अक्षर को एकसाइट कीजिए x square करेंगे 6 x to 6 x करेंगे प्लस y square है तो y square 12 y है तो 12 y कर लीजिए यहाँ अक्षर देखे ते minus x square कर लीजिए इसलिए कि पच्छांदर करती है तो चींह बतल जाता है न गया बराबर देखें यहां पर 9 लिए रहाने देखें, प्लस 16 यह तो 16 टो 16 यह इस उठाके 9 को इधर लाएंगे तो मानस 9 हो जाएगा गए 36 इतना हो गया अब होने के बाद देखे क्या करेंगी कुर्ण कौन कुर्ण सा कट रहा है यह is ऑफ च्पार c smr-5 to card अब देंहाएषAdd wir च्पार माय मेंस और मायंस बारह एका Saba keluar आद टो आध्ये सुद्छा भाइए और आलाइ यहां पर 5050 ar किटब आटा किन्हचांगा चार भाइए वाइए बराबर देहे नौ प्लस 16 और यहां माइनस 36 तो क्या करें गटाएंगे ना गटाएंगे कितना होगा तो 36 में 16 तो यहां पर चाहिए जिरो तीन में चाहिए चाहिए तीन में चाहिए दूर माइनस कितना बच रहा है यह म window यह माइनस एकल डो अवा है ठीक है यहां पर माइनस 20 होजाएंगे टिक है यहां पर देखिए यहांपर कितना होगा पांच पांच libraries लिजेए इस सेट यहां पी कितना होगा आपका इस तरह से इसका एंसवर आपको ग्याद करना था जैसे समझाएं इसी प्रकास डिटेल में आप पूरा बोर्ड की एकजाम में आपको लगाना रहता है ठीक है यहां पी आपको समझना आए कैसे आपको लगाना है देख लिए है यहां पर आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब करां करेंगे क्यूंकि यह बहुत ज्यादा लंबा वीडियो हो जायेगा तो आपक लंबा वीडियो इसलिए आप क्या करते हैं कि इसका जो दूसरा वाला पार्ट है इसको आप सभी कुछ समय के बाद अपलोड कर देंगे उसे भी आप देखके इन प्रेशनों को आप जरूर तयार कर लीजिएगा जितना भी माडल पेपर यूपी बोर्ड के द्वारा तयार जारी किया गया है वह सभी माडल पेपर को आप देखके जरूर बोर्ड के एक्जाम में जाईएगा ठीक है आप दोस्तों के पास अधिक अधिक वीडियो को सेर करें